Citizenship amendment act, NRC और एनपीआर, इन तीनों मुद्दों के खिलाफ लोगों का प्रदर्शन तेज होता जा रहा है। अब तो बॉलीवुड के कलाकार जो आमतौर पर ऐसे मुद्दों से कट कर रहते हैं, सोशल मीडिया पर खुलकर लिख रहे हैं, दिख रहे हैं, टेलीविज़न पर भी दिख रहे हैं, मुंबई में हो रहे विरोध प्रदर्शन में शामिल हो रहे हैं। सोनम कपूर, आलिया भट्ट, अनिल कपूर, कृति सेनन, सोनाक्षी सिन्हा, वरुण धवन, ऋचा चड्ढा, अली फजल, तापसी पन्नू, स्वरा भास्कर, अनुराग कश्यप, जोया अख्तर, फरहान अख्तर, पूजा भट्ट, जावेद अख्तर, शबाना आजमी, रेणुका शहाने, जीशान अयूब, विशाल भारद्वाज, इन जैसे कई कलाकारों ने छात्रों के साथ हुई हिंसा के खिलाफ अपनी राय रखी है। खासकर बॉलीवुड के नौजवान कलाकार इन मुद्दों पर अपनी राय रख रहे हैं। वो कह रहे हैं कि अब आप चुप नहीं रह सकते, छात्रों के साथ हुई हिंसा बर्दाश्त नहीं की जाएगी। बहुत बड़ी एक्टर हैं दीपिका पादुकोण, वो कल JNU students union president Aishe Ghosh से मिलने जेएनयू पहुंची। दीपिका पर इल्ज़ाम लगने थे सो लगे कि वो अपने आने वाली फिल्म के प्रमोशन के लिए आई हैं। उधर बीजेपी ने भी एक वीडियो जारी किया है जिसमें बॉलीवुड के जाने माने बड़े कलाकार जैसे शान, ये गायक हैं, तनीषा मुखर्जी, रणवीर शौरी, अमर उपाध्याय जैसे बड़े कलाकारों ने सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट का समर्थन किया है। बातचीत के लिए मेरे साथ हैं स्वराज एक्सप्रेस के editor in chief Gurdeep singh sappal. Gurdeep, बहुत शुक्रिया अपना समय हमें देने के लिए। जब बॉलीवुड का कोई बड़ा एक्टर टेलीविज़न पर आकर तेल बेचता है या जूते चप्पल चड्डी बनियान बेचता है, हुँ? तो वो इस विश्वास से बेचता है कि भारत की जनता उसकी बात सुनती है, उसकी बात सुनी जाती है। तटस्थ रहना इनका अधिकार हो सकता है, लेकिन क्या आपको लगता है कि मौजूदा हालात में भी इन्हें राष्ट्र के नाम कोई संदेश देना चाहिए, चाहे जो भी इनकी पोजीशन हो?
नहीं, वो बोल रहे हैं। खामोशी की भी एक ज़ुबान होती है। अगर आप खामोश हैं किसी मुद्दे पर तो वो आपकी राय है। ऐसा नहीं है कि बोलकर ही आप बताते हैं कि मैं किस तरफ हूँ। लेकिन दूसरी बात यह है कि एक तो खामोश रहना अधिकार तो है। आप सेलिब्रिटी हैं तो आपको किसी का पक्ष लेना या विपक्ष में खड़े होना ये ज़रूरी नहीं।
ज़रूरी नहीं है, वो मैंने पहले कह दिया, तटस्थ आप रह सकते हैं, लेकिन मौजूदा हालात जो हैं,
हाँ, लेकिन लेकिन खामोश रहकर वो अपनी बात जनता तक पहुंचा रहे हैं, जनता सुन रही है। पर बात इन सेलिब्रिटीज़ की, फिल्मी सेलिब्रिटीज़ की नहीं है सिर्फ। वो लोग तो बहुत सफल प्रोफेशनल हैं जो कि अपने अपने फील्ड में काफ़ी नाम कमा लिया, लेकिन at the end of the day वो अनइलेक्टेड भारत के नागरिक हैं। सवाल उनसे क्यों ना पूछा जाए जो इलेक्टेड हैं, जो मुख्यमंत्री हैं, जो फॉर्मर मुख्यमंत्री हैं, जो मंत्री रहे हैं, वो क्यों खामोश हैं?
जी।
सेलिब्रिटी का मतलब सिर्फ सिर्फ फिल्म की सेलिब्रिटी से नहीं रखें, जब दीपिका पादुकोण कल गई या मुंबई में इतने सारे फिल्म कलाकार इकट्ठे हुए तो उनके पास कोई पावर नहीं थी।
देखिए, वो इसलिए गए क्योंकि जो चुने हुए लोग हैं वो चुप हैं।
हाँ।
यही वजह है कि ये लोग इसलिए सड़कों पर उतर रहे, बोल रहे हैं। तो ये जो महान महानायक वगैरह जितने भी हैं,
नहीं, ये ये एक्सपेक्टेशन ट्विटर युग में ज़्यादा हो रही है, वरना आंदोलन जो होते हैं विनोद जी, वो सेलिब्रिटी के दम पे नहीं चलते हैं।
नहीं जी,
आंदोलन नए सेलिब्रिटीज़ पैदा करते हैं तभी सफल माने जाते हैं, और ये आंदोलन भी नए सेलिब्रिटीज़ पैदा कर रहा है।
वो आप आपकी बात ठीक है। इनकी खामोशी बहुत सवाल पैदा कर रही है, जवाब हमें नहीं मिल रहे, आपको मिल रहे हैं।
नहीं नहीं, खाम मैंने ये बोला कि खामोशी खुद में जवाब है।
तो क्या जवाब है, मैं जानना चाहता हूँ। ये साथ हैं, नहीं साथ हैं, या तटस्थ हैं?
नहीं, बहुत सारे लोग, देखिए दो साल पहले आमिर खान ने एक बयान दिया था और उनका जो हाल हुआ उसके बाद वो कभी नहीं बोले। तो बहुत सारे लोग इसलिए भी चुप हैं कि बोलने की जो कीमत है वो अदा नहीं कर सकते। आज की तारीख में बोलने के लिए जो हिम्मत चाहिए और उसके बाद जो आपको सामना करना पड़ता है इस देश में, जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम पर जो आपकी आज़ादी छीन गई है अब जो बोलने की, उसकी डर की वजह से लोग चुप हैं।
जी, तो माने जो बड़े सितारे हैं वो डरपोक हैं, वो डर की वजह से चुप हैं, और जो अभी अपना करियर शुरू कर रहे हैं और जो मिड लेवल मिड करियर में हैं, अनुभव सिन्हा जैसे लोग, और भी एक्टर्स हैं, ऋचा चड्ढा है, तापसी पन्नू, आलिया भट्ट हैं, बहुत बड़ी स्टार हैं वो भी, उनको कोई खौफ नहीं है, बाकी खौफजदा हैं, आप ये कह रहे हैं।
नहीं नहीं, उनको खौफ और बेसिकली जो नए लोग हैं वो इसलिए आगे आ रहे हैं कि उनसे सहन नहीं हो रहा है। अब वो ये कह रहे हैं कि इनसे सहन हो रहा है, ये सिस्टम का हिस्सा बन चुके हैं, वो ये कोऑप्ट हो चुके हैं।
इनसे सहन हो जाता है। जी। <laughs> जी, ये कोऑप्ट हो चुके हैं, ये रामविलास पासवान बन चुके हैं। बहरहाल <laughs> जामिया, अलीगढ़ और उसके बाद जेएनयू में स्टूडेंट्स और प्रोफेसर्स के साथ हुई हिंसा ने इन प्रदर्शनों को और मजबूती दी है। देश भर की यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स इन घटनाओं के खिलाफ, CAA, NRC के खिलाफ और खुलकर सामने आ रहे हैं। एनआरसी और CAA के खिलाफ जारी प्रदर्शन से कई भ्रम टूटे हैं, कई गलत फहमियां दूर हुई हैं। पहली पहली ये कि आजकल के युवाओं को देश की राजनीति से, देश में क्या चल रहा है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ता है, वरना इतनी बड़ी तादाद में वो सड़कों पर ना उतरते। दूसरी गलतफहमी, इस देश का मिडिल क्लास भी खुद को राजनीतिक प्रदर्शनों से दूर रखता है। ये भी गलतफहमी साबित हुई है कि ये गलत है। शाहीन बाग की औरतें हों या उनके समर्थन में दूर दूर से आ रहे लोग, इस बात का सबूत है कि मिडिल क्लास को फ़र्क पड़ता है, वो सड़कों पर उतर रहा है। तीसरी जो गलतफहमी है, तीसरी कि संविधान यानी कॉन्स्टिट्यूशन और उसका प्रियम्बल सिर्फ चंद पढ़े लिखे लोगों के लिए है, ये भी गलत साबित हो रहा है। जगह जगह पर संविधान का, कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल पढ़ा जा रहा है। मेरा दूसरा सवाल आपसे ये है कि ये जो प्रोटेस्ट की खबरें जो है, जैसे संविधान का प्रियम्बल पढ़ा जाना, प्रोटेस्ट होना, आम औरतों का सड़कों पर उतरना, 20 दिन की बच्ची लेकर एक महिला उतर रही हैं और लोग भी उतरे, जो गलत फहमियां दूर हुई हैं, इनकी ज़्यादा खबरें क्यों नहीं आ रही हैं?
दरअसल पिछले कुछ साल में 2014 के बाद मीडिया के एक बहुत बड़े तबके ने ये मान लिया था कि इस देश में सिर्फ एक आवाज़ है और वो आवाज़ रूलिंग पार्टी की आवाज़ है, और ये मान लिया था कि पूरे देश में उस आवाज़ के पक्ष में एक बहुमत बन गया है। इस आंदोलन ने साबित किया कि नहीं, वो अकेली आवाज़ नहीं है, इस देश में दो आवाज़ें हैं, दो फॉर्मुलेशन है भारत के जिसमें लोग विश्वास कर रहे हैं।
जी।
पर मीडिया एक को मान के चला, दूसरे को इग्नोर किया, और इसलिए बहुत सारे मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस की आज मजबूरी हो गई है कि एक महीने के आंदोलन के बाद अब वो स्पेस देना शुरू कर रहे हैं, अब वो बात करना शुरू कर रहे हैं, क्योंकि उनको लगने लगा कि भाई ये तो आवाज़ बहुत बड़ी है, इसको इग्नोर नहीं कर सकते हैं।
जी।
लेकिन बात यहाँ तक पहुँची, इसमें मीडिया की बहुत बड़ी भूमिका रही है।
जी।
मीडिया ने जिस तरह से, जिस तरह से सेलेक्टिव होके इस देश में कवरेज को दिया है कि लोगों का विश्वास उठने लगा मीडिया के ऊपर से, उसका बहुत बड़ा कारण है जो आज हम यहाँ पहुँचे हैं।
जी। जी, बहरहाल ये मेरा अपना निजी विचार है, चैनल का नहीं है। हमारा ये मानना है कि एंकर्स को लोग खूब क्रिटिसाइज़ करते हैं, जो चीखते चिल्लाते हैं, पोजीशन लेते हैं, सरकारी एंकर्स जो हैं, दरबारी एंकर्स हैं। हमारा मानना है कि जो मालिकान हैं न्यूज़ चैनल्स के और अखबारों के, असली असली कसूर उनका है, वो बिछ चुके हैं दरबार में। बहरहाल ये मेरा निजी मानना है। citizenship amendment act के समर्थन के लिए बीजेपी ने एक नंबर जारी किया था, टेलीफोन नंबर जारी किया था। बीजेपी ने लोगों से कहा था कि वो इस नंबर पर मिस्ड कॉल देकर citizenship amendment act को अपना समर्थन दे। amit shah ने बताया कि इस नंबर पर citizenship amendment act के समर्थन में बावन लाख कॉल्स आईं। वैसे हम आपको बता दें कि बीजेपी ये खुद बता चुकी है कि उसकी पार्टी के 18 करोड़ सदस्य हैं। citizenship amendment act के समर्थन में कई टीवी चैनल्स और उनके एंकर्स ने भी सोशल मीडिया पर पोल कराए। इन polls में सवाल पूछा गया कि क्या आप citizenship amendment act का समर्थन करते हैं, हाँ या ना। लगभग ज़्यादातर polls में लोगों ने जवाब दिया नहीं, हम citizenship amendment act का समर्थन नहीं करते, विरोध करते हैं। ऐसा ही सवाल दीपिका और जेएनयू से जुड़ा भी पूछा गया और इन polls में भी लोगों ने दीपिका पादुकोण और जेएनयू के छात्रों का साथ दिया। मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है, संक्षेप में जवाब चाहूँगा, बीजेपी को सोशल मीडिया पर इन प्रदर्शनों को लेकर सपोर्ट नहीं मिल रहा, क्या बीजेपी का IT cell fail हो रहा है, जो IT cell है इनका, या जवाब में उससे भी कोई मजबूत IT cell खड़ा हो गया है? किसका है वो?
नहीं, IT cell तो पूरा लगा हुआ है। आप एक कोई कमेंट डालिए और फिर देखिए आपको कितने जवाब मिलते हैं। लेकिन जो उसके जवाब में लोग खड़े हो गए, लोगों को ये लगा है कि मेरी आवाज़, सोशल मीडिया मेरा प्लेटफॉर्म है।
हम्म।
लोगों में एक, एक वास्तव के अंदर एक चिंता आ गई थी कि अगर ये संविधान के बेसिक सिटीजनशिप के अंदर बदलाव हो जाएगा तो हम जो आज तक, महिलाएं क्यों आ रही हैं इतनी आज? महिलाएं इसलिए आ रही हैं क्योंकि महिलाओं को पता है कि संविधान ने जो उनको बराबरी का हक दिया, धीरे धीरे उस हक के कारण वो आज यहाँ तक पहुंची हैं। कल ये बराबरी के हक चले जाएंगे, कल नागरिकता के सवाल उठ जाएंगे, तो सबसे बड़ी जो नुकसान में रहने वाली हैं वो महिलाएं हैं। अभी तक हम दलितों की बात करते हैं, हम माइनॉरिटीज़ की बात करते हैं, लेकिन सबसे बड़ा मार्जिनलाइज्ड वर्ग जो देश के अंदर है वो महिलाएं हैं। तो वो उठ के आ रही हैं और उनकी आवाज़ सोशल मीडिया पे आ रही है और BJP इस बात को समझ रही है।
जी। जी।
ये जो डेटा आपने दिया बावन लाख का, ये तीन दिन पुराना डेटा है। उनके मेंबर जो मिस कॉल देके मेंबर बने थे अठारह करोड़, उनके तीन परसेंट लोगों ने ही पोल में हिस्सा लिया। सत्तानवे परसेंट मिस कॉल वाले लोगों ने हिस्सा नहीं लिया और तीन दिन से BJP ने कोई डाटा जारी नहीं किया है।